दोस्तों यहां पर हमें एक table बनाया हुआ है जिसमें serial number invoice name invoice date name product gender color size product quantity और value दिया गया है तो यहां पर हमें एक नया data तयार करना है जिसके लिए हमें इसमें कुछ columns चाहिए और कुछ columns हमें नहीं चाहिए तो ऐसे में हम क्या करेंगे जो हमें नहीं चाहिए हम उसे hide कर देंगे यहां पर हमें product नहीं चाहिए तो हम इसे delete नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह हमारा master data है तो ऐसे में हम क्या करेंगे इसको hide कर देते हैं जिससे हमारा काम असान हो जाए अब हमें क्या चाहिए था name gender color और size लेकिन दोस्तों यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि हमने product वाला column था हमने select किया ही नहीं था लेकिन उसके बावजूद भी copy paste करने में वो आ गया है अकसर ही problem सब भी face करते हैं कि data हमने copy तो क्या किया था लेकिन साथ में कुछ और data भी paste हो गया है लेकिन इस बार हम addon क्या करेंगे इस बार हम alt के साथ आपका जो colon semicolon का symbol होता है की होता है उसका हम press करेंगे तो alt plus colon semicolon का key press करेंगे ctrl c copy करेंगे वापास से sheet 2 में जाएंगे और इस बार हम इसको कोई other special paste पेसल नहीं करना है simply ctrl plus v करके paste कर देंगे तो देखा दोस्तों इस बार हमने जो data लिया था सरीफ वही आया है product वाला column इस बार नहीं आया है तो ऐसे हम चोट-चोटी tips and tricks यूज़ करके हमारे काम को असान बना सकते हैं मुझे उमीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करें और अन्य लोगों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारी नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारी यूट्यूब चनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल